देश में पिछले आट महीनों से चल रहे किसानानों के बावजूद भी सरकार तीन क्रिशी कानुनों पर अपनी रवैये में किसी प्रकार का बदलाव करती नहीं दिख रही है. तो क्यों ना इन तीन क्रिशी कानूनों की स्थिती की उन्हीं देशों में जाच परताल कर ली जाए जहां से यह आयात किये गए हैं यानि जहां से प्रेडित हो करके इनको लाया गया है जैसे अमेरिका, यूरोपेन यूनियन, आस्ट्रेलिया और कनाडा जैसे देशों में खुली क्रिशी बाजार नीती, कॉंट्रेक्ट फार्मिंग और कॉमोडिटी ट्रेडिंग जैसे चीज़े पहले से ही लागू है तो क्योंने उन्ही देशों में इन कानूनों की जाच परताल कर ली जाए ताकि हमें इस्थेती बिल्कुल स्वस्ट हो जाए कि हमारे देश में इन कानूनों के क्या प्रभाव हो सकते हैं, क्या परिणाम हो सकते हैं किसानों के लिए जैसे अमेरिका में पिछले 60-70 सालों से खुली क्रिशी बाजार नीती को अपनाया जा रहा है उसी तरह से अमेरिका में contract farming और commodity trading की विवस्था क्रिशी शेत्रों में पहले से लागू है अमेरिका one nation one market के सिध्धान्त को पहले से फोलो करता है जिसका दावा हमारे यहांबी क्रिशी कानूनों के लागू होने के बाद किया जा रहा है और अमेरिका में क्रिशी उत्पादों को stock करने की भी कोई limit नहीं है जिस तरह से हमारे यहां essential commodities act में परिवर्तन करके अब क्रिशी उत्पादों के स्टोक करने की लिमिट को समाप्त कर दिया गया है अमेरिका के फॉर्मर प्रेजिडेंट रोनाल्ड रीगन जिनका कारेकाल 1981 से 1989 के बीस था उनके एग्रिकल्चर सेक्रेटरी अर्ल बुद्स ने एक बहुत फेमस स्टेटमेंट अपने कारेकाल के दोरान दिया था कि गेट बिक और गेट आउट या तो आप बड़ा बनिये या आप बाहर हो जाईए इसी तरह कि नीती का पालन हमें डोनल्ड टरम्प के साशनकाल के दोरान भी देखने को मिला क्योंकि उनके समय में भी ये कहावत बहुत फेमस हुई कि या तो आप अपने आपको बड़ा बनाईए या आप रास्ते से हट जाईए कहने का मतलब ये था कि अमेरिका में जो बड़ा था वो बड़ा होता चला गया और जो छोटा था यानि जो छोटा किसान था वो रास्ते से हटता चला गया कुछ परिणाम नीटियों की इस परकार से आते चले गए और कैसे आये परिणाम इसके लिए हम उधारन के रूप में अमेरिका से दो क्षितर चुनेंगे एक मुंगफली के क्षितर का और एक डेरी क्षितर का कि इस फिल्ड के किसानों को किस तरह से बरबादी का सामना करना पड़ा है यूएस नेशनल फार्मर्स यूनिन के नुसार 1965 से लगातार अमेरिका में मुंगफली के दाम नीचे गिर रहे हैं इसके कारण अमेरिका में चार में से तीन मुंगफली किसान मुंगफली के बिजनिस कारिये से बाहर हो गए हैं और ये सब ऐसे समय में हुआ है जब मुंगफली की खपत अमेरिका में लगातार बढ़ रही है 1965 में मुंगफली का दाम एक डॉलर पर पाउंड था जो 2020 में गिरकर 0.25 डॉलर पर पाउंड हो चुका है यानि 75 परतिशत की मुंगफली के दाम में गिरावट हो चुकी है अगर आपको ये लग रहा हो कि ये सब उत्पादन के बढ़ने के कारण हुआ होगा तो मैं आपको वशिंटन पोस्ट की एक रिपोर्ट दिखाता हूँ जो बताती है कि किस तरह से मुंगफली के पूरे बिजनिस पर तीन बड़ी कमपनियों ने कबजा करके मुंगफली के खरीद मुले को फिक्स्ट कर दिया इसके खिलाफ अमेरिका के 12,000 मुंगफली के किसान आदालत में चले गए उन्होंने इनके खिलाफ केस कर दिया आदालत में कमपनियों ने इस्विकार किया कि उन्होंने जान बोज करके मुंगफली के दाम को प्रॉफिट के लिए फिक्स्ट किया था और उसके बाद ये कंपनिया किसानों को 130 million dollar का मुआफजा देने के लिए सहमत हुई यह है खुला बाजार जहां बड़ी-बड़ी कंपनिया investment के माध्यम से समय के साथ price set करने की power हासिल कर लेती हैं किसानों से खरीदने का भी और बाजार में बेचने का भी केवल अपने profit को बढ़ाने के लिए इसी तरह से हम अमेरिका के dairy क्षित्र का भी उधारन ले सकते हैं 1970 के दशक में big corporations ने अमेरिका के dairy क्षित्र को take over किया इस से इस शेत्र में technology आये और उत्पादन बढ़ा लेकिन इसका परिणाम क्या हुआ 93% अमेरिकी dairy farmers इस शेत्र से बाहर हो गए क्योंकि उत्पादन के बढ़ने से कीमत कम हो गई जिस कम कीमत पर ये profit बनाने में बिल्कुल भी सक्षम नहीं थे तो इन सब का परिणाम आखिर क्या है परिणाम ये है कि आज अमेरिका में अमेरिकी किसान 425 बिलियन डोलर यानि लगबग 32 लाग करोड रुपे के दिवालियापन के शिकार है अमेरिका के ग्रामिंट शित्रों में शेरिक शित्रों के बनीस्पत 45 पर्तिशत आत्महत्या की दर अधिक है और ये सब तब है जब अमेरिका में एक किसान को प्रतिवर्ष 62,000 डोलर की सबसेड़ी मिलती है और उसके मुकाबले में हमारे देश के एक किसान को कितनी सबसेड़ी मिलती है साला ना 200 डोलर की इसी तरह से हम कैनेडा का एक्जामपल ले सकते हैं कैनेडा में 1867 में गेहू की कीमत पर बुशल 30 डोलर थी एक बुशल में 27 किलोग्राम होता है और इंफलेशन को एड़जेस्ट करने के बाद 2017 में कैनेडा में गेहू की कीमत पर बुशल रही 5 डोलर यानि 2017 में एक कनेडियन किसान ने गेहूं पर जो कीमत प्राप्त की उसके पड़ दादा ने उससे 25 डोलर अधिक प्राप्त की थी 1866 में यह खुली क्रिशी बाजार नेती क्योंकि 1980 के दशक से वहां भी क्रिशी उत्पादों के एक एक्सपोर्ट पर बहुत बल दिया जा रहा है, खुली क्रिशी बाजार नेती को अपनाया गया है लेकिन एक तरफ जहां किसानों को उनकी फसलों के दाम नहीं मिल पा रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ भोकता कीमते लगातार बढ़ती जा रही है जैसे यूएस और कैनेडा में 1975 में गेहूं की जो कीमत थी उसमें कोई व्रिद्धी नहीं हुई है लेकिन एक बुशल यानि 27 किलोग्राम यहूं से बनने वाले 60 ब्रेड के टुकडे 60 लोव्स की कीमत में 1975 से 2015 के बीच 50 डोलर की बढ़ोत्री हुई 1975 में 25 डोलर थी और 2015 में 75 डोलर और ऐसा ही दूसरे खादे उत्पादनों के साथ भी हुआ है इसी से आप समझ सकते हैं कि किसानों से जिस कीमत पर फसलों को खरीदा जा रहा है वो कीमत स्थिर है तो कैनेडा में average farm size बढ़कर के हो गया 3,000 एकड लेकिन क्या इससे क्रिशी संकट समाप्त हो गया अगर वास्ता में क्रिशी संकट समाप्त हुआ होता तो वर्तमान में कैनेडा में किसानों पर 102 बिलियन डॉलर का कर्ज है यूएस में total population का केवल 1.5% खेती पर निरबार है औ यानि लगबग 32,000,000 करोड का फ्रांस की total population का केवल 7% कारिशिल जनसंख्या खेती में सनलगना है लेकिन फ्रांस के total किसानों में से 44% किसानों पर 4,000,000,000 यूरो का कर्ज है एक यूरो में 87-88 रूपिय के बराबर होता है और फ्रांस के 25% किसान पर मंत 350 यूरो से भी कम कम समाते हैं जो गरीबी रेखा से भी नीचे का इस्तार है यानि 25 परतिशत जो किसान है वो गरीबी रेखा से नीचे की आहे में युरोप वर्तमान में अपने किसानों को प्रतिवर्ष सो बिलियन डॉलर की क्रिशी सबसेड़ी प्रदान करता है जो खबरे हमें किसानों की सम्रिद्धी की मिलते हैं क्रिशी बाजार नीतियों की सफलता की मिलती है उनकी दक्षता की मिलती है वो दरसल सबसेड़ी से च लिखाता हूं यह बताती है कि 1985 से लेकर 2005 के बीच जो एग्रिकल्चर का आउटपुट प्राइस है वो लगबख सेम बना हुआ है यानि जो कीमत 2045 में किसान प्राप्त कर रहे थे वही कीमत 1984 में प्राप्त कर रहे थे उनको किसी परकार का कोई प्राप्त हुआ ही नहीं डेवलप्ट कंट्री इस तरह की स्थितियों को काउंटर करती हैं सबसीडी परदान करके जैसे मैंने अभी आपको बताया कि इरोप में 100 बिलियन डॉलर की सबसीडी परदान की जाती है किसानों को और इसमें से भी 50% जो सबसीडी है वो डारेक्ट इनकम सपोर्ट के रूप में दी जाती है तो विक्सित देश जो है इन इस्थितियों को काउंटर करते हैं सबसीडी के माध्यम से जबकि के कि विकास सिल देशों की इन चीन के गेहूं के किसानों की टोटल आये का 38 परतिशत और चावल के किसानों की टोटल आये का 32 परतिशत केवल उनको दी जाने वाली सबसीड़ी से आया है। इन सब बातों को सामने रखने का तात्परी ये है कि बाजार दुनिया भर में किसानों की आए बढ़ाने में बिल्कुल असफल रहे हैं और ये एक ऐसा तथ है जिस पर कोई TV डिबेट नहीं, कोई चर्चा नहीं और जिसे देश के बहुत से अर्थसासरी भी जाने माने अर्थसासरी भी एकनॉलिज नहीं करते हैं 2019 में American Farm Bureau Federation ने कहा कि उसके 91% किसान दिवालियापन के शिकार हैं और 87% किसान ये कहते हैं कि उनके पास खेती को छोड़ने के लावा कोई भी विकल्प नहीं है और ये तब है जब America में जो average land holding है यानि America में एक किसान के पास जो average ओसितन जमीन है वो 160 hectare है Australia में 4000 hectare है और हमारे देश में 1.1 hectare तो जब ये खुले बाजार की जो निती है ये America, Canada, Australia, Europe में सफल नहीं हो पाई तो हमारे देश में छोटे किसानों को छोड़ेगी है ये दरसल अमीर किसानों के द्वारा चलाया जा रहा है जो पंजाब, हर्याणा और पश्री मुत्तर प्रदेश के अमीर किसान है वही इसका नेतुर्ट तो कर रहे है अब ये किसान कितने अमीर है इसके कुछ आंकड़े मैं आपके साथ साजा करना चाहता हूँ जैसे पंजाब में एक तहई किसान गरीबी रेखा से नीचे जीवनियापन करता है पंजाब के किसान परिवारों पर एक लाग करोड रुपे का कर्ज है और 2000 से लेकर 2015 तक पंजाब के 16600 किसान आत्मत्या कर चुके ये सारी चीजे क्या अमिर किसानी की तरफ इसारा करती है किसान आंदोलन को डिस्क्रेडिट करने के लिए ही ये चीज़े फैलाई जाती है इसलिए हमारी खेती की समशाओं का समाधान करने के लिए हमारे यहाँ जो कृशी बाजार का मोडल है उसे ही दुरुस्त करने क्या शक्ता है MS स्वामी नाथन कमिशन की रिपोर्ट के आधार पर जिससे छोटे किसानों की हालत बहतर हो सके जैसे शांता कुमार समीती ये कहती है कि हमारे यहां केवल 6 प्रतिशत किसानों को ही नियुनितम समर्थन मुले उनकी फसलों का मिल पाता है MS पी और चुराण में प्रतिशत किसानों को उनकी फसलों का नियोनितम समर्थन मुले नहीं मिल पाता यानि वो बाजार पर निर्भर रहते हैं इसका प्रतिशत बढ़ा करके 50 से 60 प्रतिशत करना और इसका समाधान क्या है इसका समाधान है जो MS स्वामिनाथन कमिशन सुझाता है कि हमारे देश में जो वर्तमान में लगबग 7000 मंडिया है पांच किलोमेटर के दायरे में किसानों को मंडी उपलब्द कराने के लिए और ज्यादा समझ में आ जाएगी 1970 में गेहू का MSP था 76 रुपे पर क्विंटल वर्स 2015 में इसको बढ़ा करके कर दिया 1450 पर क्विंटल यानि 19 गुणा की बढ़ोत्री और 2021-22 में इसकी कीमत है 1975 रुपे पर क्विंटल यानि टोटल व्रिदी हुई 26 गुणा की लेकिन इसी इस दोरान 120 से 150 गुणा की व्रिदी हुई है। College professors की salary में इस दोरान 150 से 170 गुणा की व्रिदी हुई है। और school teacher की salary में इस दोरान 280 से 320 गुणा की व्रिदी हुई है। अब आप इसकी तुलना कर लिजे कि किसान की हालत बदतर नहीं होगी तो क्या होगी जब आप उसकी फसलों का ही दाम उसको नहीं दे रहे है। Organization for Economic Corporation and Development और Indian Council for Research on International Economic Relations ने एक study करी और उसमें आकड़ा प्रस्तुत किया 2000 से लेकर के 2016 का। और उन्होंने ये बताया कि इस दोरान भारती किसानों ने 45 लाग करोड रुपे गवाए। गवाए कैसे? क्योंकि उन्होंने इस पिरिड के दोरान अपनी फसलों को अंतराष्टी कीमतों से 15% कम पर बेचा जिसकी total value निकल कर के आई 45 लाग करोड रुपे है। अब आप बताईए कि जो ये आपको किसान सम्मान निधी के तोर पर पैसे दी जाते हैं, अगर इसके स्थान पर आपकी फसलों का, किसानों की फसलों का उनका सही दाम ही उनको मिल जाए, तो इन सब दिखावों की जरत ही नहीं पड़ेगी कि हम इंकम दे रहे हैं, हमने 18,000 करोड रुपे दे दिए, आप किसानों की फसलों का वास्तिक दान तो दो उनको, वर्ष 2016 के एकॉनमिक सर्वे के अनुसार हमारे देश में एक किसान परिवार की ओसेतन आए सालाना 20,000 रुपे है, यानि पर मंत आए कितनी बैठती है, 1666 रुपे, 1700 रुपे भी नहीं, हमार कि 37 देशों में खाद के लिए, यानि खाने के लिए, भोजन के लिए दंगे हुए, और फूड राइट्स जैसे नए शब्दों का आविश्कार हुआ, लेकिन भारत उस तरह के खाद संकट से बचकर निकलने में काम्याब रहा, क्यों? क्योंकि भारत ने कॉमर्डिटी ट् पर्याप्त स्टोक था, स्टोक क्यों था? एपीमसी मंडियों की वज़ज, तो आवशक्ता इस बात की है कि हम इन मंडियों की जो समश्या है, ऐसा नहीं है कि मंडियों में समश्या नहीं है, समश्या है, कार्टिलाजेशन की समश्या है, पॉलिटिकल इंटर्फिरेंस की, राजनितिक हस्तक्षेप की समश्चा है, पारदर्शिता ने होनी की समश्चा है, लेकिन इन समश्चाओं को दूर करने का प्रयास करना चाहिए, नैकि इन मंडियों को ही समाप्त करने का, आप इन में पारदर्शिता बढ़ाईए, प्रोफेशनलिजम लाईए, इनकी कारेश सरकार को ही खरीदनी पड़ेगी इससे केवल यह होगा कि सरकार का विबिन फसलों के लिए जिन 23 फसलों के लिए MSP निरधारित होता है उनका एक benchmark price तैह होगा और benchmark price तैह होने से बाजार में भी उन फसलों की सही कीमत किसानों को मिल पाएगे इसलिए वर्तमान में जो हमारे यहां किसान अंदोलन चल रहा है उसकी इन सब चीजों को लेकर के जो डिमांड्स है जैसे APMC मंडियों को सुद्रेड करने की MSP को लीगल राइट बनाने की यह सारी डिमांड्स बहुत वाजिब है और निशित रोप से सरकार को इन समश्याओं है कि विदेशों में किसान बहुत जादा अमीर हैं और वो बहुत जादा प्रॉफिट कमाते हैं जबकि ऐसी स्थिति नहीं है आप इस वीडियो को शेर जरूर कीजे ताकि यह जादा से जादा लोगों तक पहुंच सके और अगर आपको यह वीडियो अच्छे लगी है तो इसको लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन जरूर दबाएएगा ताकि आपको लेटिस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे मिलते हैं एक नए विशे के साथ बहुत बहुत धन्यवाद